Welcome to Dev MTR. ये है 2023 की न्यू अपडेटेड BMW motorrad की तरफ से आने वाली G310RR और इसमें क्या क्या बदलाव हुए हैं, ये E20 OBD2 वाला मॉडल आप देख रहे हैं। इस बाइक की नई ऑन रोड कीमत क्या है, माइलेज क्या है, टॉप स्पीड क्या है, कितने कलर में आती है, सारी जानकारी देने वाला हूं। सबसे पहले कलर की अगर हम बात करें तो ये पहला वाला आपको मिलता है ब्लैक कलर टोटल और इसमें थोड़े से कम ग्राफिक्स मिलते हैं। बाकी दूसरा यहाँ पर आपको स्टाइल स्पोर्ट वाइट कलर मिल जाता है जिसमें आपको BMW के काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पर आपको ग्राफिक्स मिल जाते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं बाइक के फ्रंट प्रोफाइल से। तो वाइजर के दोनों साइड में आपको बोथ साइड एडजस्टेबल मिरर का सेटअप मिलता है, जिनको कुछ इस तरह से फोल्ड अनफोल्ड कर सकते हैं। ऊपर में बड़ा सा ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड का ग्लास दिया, नीचे में हाई सिक्योरिटी नंबर प्लेट लगेगी, मैट ब्लैक कलर के ग्राफिक्स हैं और साइड बाई साइड यहाँ पर आपको छोटे छोटे एलईडी डीआरएल मिल जाते हैं। बाकी बीआई प्रोजेक्टर हेडलाइट का पूरा का पूरा सेटअप मिलता है और जो इंडिकेटर हैं वो भी आपको पूरे के पूरे एलईडी में दिए गए हैं। जहां तक कि इसका जो आगे वाला टायर है ये भी आपको रेडियल में मिलता है। फ्रंट में 300 mm डायमीटर के आसपास डिस्क मिलती है जिसमें बाइब्रे के कैलिपर मिलते हैं और इसके फ्रंट में गोल्डन कलर के यूएसडी अपसाइड डाउन फॉर्क मिलते हैं, जो देखने के साथ अच्छे तो लगते हैं, साथ में काफ़ी अच्छा राइडिंग कंफर्ट और हैंडलिंग भी आपको मिल जाती है। आगे का जो मडगार्ड है ये प्लास्टिक बॉडी का है, 17 इंच का ब्लैक कलर का एलॉय है और फ्रंट में 110 70 आर सत्रह का रेडियल ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। साइड प्रोफाइल के फेयरिंग के ऊपर में BMW का यहाँ पर लोगो दिया गया है जो कि बहुत ही शानदार लग रहा है और यहाँ पर BMW motorrad, नीचे में RR और साइड में BMW का बड़ा सा ग्राफिक्स है व्हाइट कलर के साथ और यहाँ पर दिया है G310 का स्टिकर व्हाइट कलर में। इंजन की तरफ चलते हैं तो BMW की बैजिंग दी गई है, किक इसमें आपको नहीं मिलती है, ओनली सेल्फ के साथ ही आती है। यहाँ पर टोटल प्लास्टिक बॉडी का इस्तेमाल किया गया, बड़ा सा यहाँ पर आपको रेडिएटर सिस्टम मिलता है जिसमें लिक्विड कूल्ड वाला सिस्टम दिया गया है। इसकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी काफ़ी ठीक ठाक मिल जाती है। इसमें 312 सीसी का liquid cooled single cylinder four stroke four valve engine दिया है जो 34 PS की मैक्स पावर देता है और 27 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। 174 केजी इसका कर्व वेट है। यहाँ पर आपको ब्रेक पैड, एडजस्टेबल फुटपैक्स मिल जाते हैं जो कि थोड़े से पीछे की तरफ हैं। एग्जॉस्ट अगर आप इसका देखेंगे तो पूरा का पूरा TVS Apache RR 310 से ही इंस्पायर है, पूरा का पूरा वही सेम एग्जॉस्ट मिल जाता है जिसमें स्टील मैट फिनिश का इस्तेमाल किया गया है और यही वाला सेम एग्जॉस्ट आपको मिलता है BMW की 310R में भी। बाकी रियर में आपको मिलता है 150 mm का काफ़ी वाइड टायर और यहाँ पर आपको बड़ा सा टायर हगर मिल जाता है। 240 mm डायमीटर की डिस्क मिलती है जिसमें पीछे भी आपको एबीएस मिलेगा। 150 60 ZR 17 का रेडियल ट्यूबलेस टायर मिल जाता है जो टायर पूरी तरह से रेडियल है। 150 mm इसकी चौड़ाई है। पिछला जो सस्पेंशन आप देख रहे हैं ये प्री लोड एडजस्टेबल सस्पेंशन का सेटअप दिया है जो कि अपाचे RR 310 से टोटल अलग है।
इस बाइक के फ्रेम की अगर हम बात करें तो ट्रेलिस फ्रेम स्प्लिट वाला यहाँ पर चेसिस का इस्तेमाल किया गया है। बाकी सीट कंफर्ट की अगर हम बात करें तो स्प्लिट सीट मिल जाती है। सीट की जो कुशन है वो उतनी ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है, मीडियम ही है। यहाँ पर सीट को ओपन कर सकते हैं, लॉकर मिल जाता है। बाकी ऊपर वाली जो सीट है वो प्लेन के लिए उतनी ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं है। और यहाँ पर आपको एक हैंडल मिल जाता है बाइक को आगे पीछे करने के लिए। 811 mm की सीट मिल जाती है। सबसे पहले मैं चाबी को ऑन कर देता हूँ। बाकी इसकी टेल सेक्शन की बात करें तो पूरी की पूरी जो टेल लाइट है वो यहाँ पर आपको अपाचे आर आर थ्री टेन वाली ही दी गई है। अगर आप इसको गौर से देखेंगे तो जो हीटर की जो स्प्रिंग होती है रेड कलर की जलती हुई दिखाई देती हैं और एलईडी वाले टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, तीन रिफ्लेक्टर दिए गए हैं। इस बाइक में आपको 11 लीटर की फ्यूल टैंक की कैपेसिटी मिल जाती है। पूरा टैंक प्लास्टिक बॉडी का है, एक लीटर पेट्रोल इसमें रिजर्व रहता है। बाकी यहाँ पर ई ट्वेंटी वाला स्टिकर लगा हुआ है, जैसा कि ये E twenty B S six phase two का अपडेट आज मैं आपको दिखा रहा हूँ, वो भी black colour के साथ। और यहाँ पर आर आर थ्री टेन जी की यहाँ पर आपको ब्रांडिंग बी एम डब्ल्यू का लोगो, इसकी जो हैंडल बार है ये आपको पूरी की पूरी एडजस्टेबल मिल जाती है। और बाकी इसमें जो चाबी है वो आपको नॉर्मल मिलती है बी एम डब्ल्यू की ब्रांडिंग के साथ। इसमें आपको कोई भी वेव की ऑफर नहीं की जाती है। और यहाँ पर जो लीवर है वो आपको नॉन एडजस्टेबल मिलते हैं। नीचे में सेल्फ स्टार्ट का बटन है, यहाँ पर आपको मिलता है पासिंग, यहाँ पर हैजार्ड और यहाँ पर चार आपको बटन मिलते हैं मीटर को एडजस्टमेंट करने के लिए। नीचे में इंडिकेटर और हॉर्न का बटन दिया गया है। इसमें आपको एंटी होपिंग क्लच भी दिया गया है। बाइक में आपको स्लीपर क्लच वगैरह मिल जाता है। इसमें 5 इंच का शार्प टीएफटी डिस्प्ले का पूरा का पूरा सेटअप मिलता है। नीचे में लो बैटरी के साथ आपको एबीएस की वार्निंग की लाइट, चेक इंजन की वार्निंग की लाइट, ऊपर में आपको टर्न इंडिकेटर, लो फ्यूल और गियर न्यूट्रल इंडिकेटर, हेडलाइट की वार्निंग की लाइट दी गई है। नीचे में डिस्प्ले में आप देख सकते हैं फ्यूल दिखा रहा है, टॉप स्पीड दिखा रहा है, ओडोमीटर, ट्रिप मीटर, कूलेंट की टेम्परेचर देख सकते हैं, साइड स्टैंड की वार्निंग, गियर शिफ्ट इंडिकेटर मिल जाता है, इंजन टेम्परेचर देख सकते हैं, आरपीएम मीटर दिखा रहा है, फ्यूल गेज दिखा रहा है, स्पीडोमीटर, ओडोमीटर। बाकी यहाँ पर मेनू दिया गया है। तो अदर Features की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मेनू में जाने के लिए आपको सेट की बटन को प्रेस करना है और आप मेनू में आ जाएंगे। राइड मोड में आप देख सकते हैं इसमें टोटल चार मोड मिलते हैं, अर्बन, रेड, स्पोर्ट और ट्रैक मोड। और दूसरा इसमें आपको जो है वो ट्रिप की डिटेल वगैरह देख सकते हैं। नीचे में माई व्हीकल की और चीज़ें आप देख सकते हैं जिसमें आपको जो है वो सर्विस कब करानी है और बाइक की परफॉर्मेंस वगैरह आप देख सकते हैं, किस स्पीड में आप बाइक को चला रहे हैं। और बाकी यहाँ पर डिस्प्ले को भी आप सेट कर सकते हैं अपने अनुसार। और यहाँ पर राइड मोड की सारी जानकारी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। बाकी बाइक की जो टॉप स्पीड है वो जाती है 170 किलोमीटर प्रति घंटे के आसपास। और ये बाइक आपको देती है 35 के एम पी एल का माइलेज, वो भी एक लीटर पेट्रोल में।
चलते हैं बाइक की दूसरी साइड में, तो पीछे वाले पिलियन के लिए यहाँ पर आपको मिल जाते हैं एडजस्टेबल फुटपैक्स का सेटअप और यहाँ पर पूरा का पूरा ये जो लेफ्ट वाला हिस्सा है फाइबर से Cover किया गया, ओपन चैन सेट Cover है, race tested aluminium swing arm यहाँ पर आपको मिलते हैं जो कि काफ़ी हल्के हैं। और बाकी यहाँ पर दिया गया इसका कैटालिटिक कन्वर्टर। गियर की अगर हम बात करें तो इसमें आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स का सेटअप मिल जाता है। बाइक में छः गियर मिल जाते हैं। इसमें आपको side stand engine cut off sensor मिल जाता है, यहाँ से इंजन ऑयल को डाला जाता है। तो अब बात करें बाइक की प्राइस के बारे में तो BMW G310RR की एक्स शोरूम कीमत है ब्लैक कलर E20 में तीन लाख रुपए और इसकी कंप्लीट ऑन रोड कीमत है तीन लाख बासठ हज़ार पाँच सौ उन्नीस रुपये। और अगर आप इसका BMW G310RR का स्टाइल स्पोर्ट कलर लेते हैं तो इसकी एक्स शोरूम कीमत है दो लाख पचानवे हज़ार, ऑन रोड पड़ती है तीन लाख छप्पन हज़ार आठ सौ चौहत्तर रुपये की। अगर आप BMW की G310RR का वाइट कलर लेते हैं तो वो आपको पड़ती है एक्स शोरूम तीन लाख चौदह हज़ार, ऑन रोड पड़ जाती है तीन लाख अठहत्तर हज़ार तीन सौ बीस रुपये की। ये है BMW G310 GS का ट्रिपल ब्लैक और एक्स शोरूम कीमत है तीन लाख पच्चीस हज़ार, ऑन रोड कीमत है तीन लाख नब्बे हज़ार सात सौ रुपये। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको बताई है BMW Motorrad Chinar Park Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप भी अपनी सिटी की ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो आप अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना, मैं आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। Thank you दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक।